आम भारतीय नागरिक के मन में ये सवाल उठता है कि गांधी जी चाहते तो भगत सिंह को बचा सकते थे, तो फिर गांधी ने भगत सिंह को क्यों नहीं बचाया? ये इतिहास के ऐसे अनछुए पहलू हैं जिन्हें जानना आज हमें जरूरी है, क्योंकि इतिहास सिर्फ कागजों में लिखी हुई कहानी नहीं है, इतिहास तो लोगों के दिलों में बसी हुई जुबानी मानी जाती है। नमस्कार, मैं हूं B.L.Meena. आज ऐसा विषय जिसमें हर विद्यार्थी को कहीं न कहीं मतभेद में रहना होता है, वो किसकी बात को स्वीकार करे या किसकी को नहीं करे, क्योंकि हमारा जब इतिहास 1947 के बाद में जब लिखा गया था तो यहाँ इतिहास को भ्रम में डाल दिया था, क्योंकि इतिहास हमेशा राजनीति के राजनेताओं के द्वारा बताई हुई बातों पर लिखाया जा रहा है। सच्चाई जहां नहीं लिखी जाती है उसे इतिहास नहीं कहा जाता है। आज भी ऐसा ही हो रहा है, जब जब दूसरी राजनेता आते हैं, दूसरा कोई राष्ट्रीय दल बदलता है, वो इतिहास अलग तरीके से लिखवाना चाहता है। यही भारत के इतिहास की विडंबना है। तो एक ऐसा विषय कि गांधी चाहते तो भगत सिंह को बचा सकते हैं। तो पहला पॉइंट आप यह समझें कि गांधी कभी भी फांसी जैसे सजा के हमेशा खिलाफ थे। गांधी के बारे में यदि हमें समझना है तो ध्यान रखें कि गांधी ऐसा व्यक्तित्व है कि वो फांसी जैसी सजा के हमेशा खिलाफ रहे हैं। तो फिर भगत सिंह को होने वाली फांसी पर गांधी जी ने निश्चित रूप से अपनी मेहनत की थी। हो सकता है गांधी ही अंधेरे में रख दिए गए थे वहां गवर्नर वायसराय इरविन के द्वारा। नंबर दो, भगत सिंह और गांधी के बीच में फांसी के बातों पर, फांसी जैसे विषय पर आज तक कहीं भी कोई ऐसा साक्ष्य नहीं मिला है कि भगत सिंह और गांधी के बीच मतभेद था। एक शब्द का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। अब सवाल ये उठता है कि ये बात 1931 की है और 1931 में भारत के राजनीति में सर्वोच्च शिखर पर, अर्थात जनता के दिलों पर राज करने वाला वो व्यक्ति, वो महान तपस्वी महात्मा गांधी चाहते तो भगत सिंह को बचा सकते थे। यही तो भ्रम दूर करना है। 17 फरवरी 1931 को गांधी के द्वारा वायसराय से मुलाकात की जाती है, अपील दर्ज की जाती है। वायसराय कहते हैं कि हमें एक बार और मिलने की आवश्यकता है। 18 फरवरी 1931 को वापस गांधी जी साइकिल के द्वारा लाल किले में प्रवेश करते हैं, वायसराय से मुलाकात करते हैं और वायसराय से कहते हैं जनमानस की अपील के द्वारा भारतीय जनमानस का मन के क्या कह रहा है, वायसराय उसे सुनते हैं और कहते हैं कि मैं इस पर सोचूंगा, मैं इस पर सोचूंगा। तो ध्यान रखिए, प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति जो होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं, जब कभी वो किसी बात को पॉजिटिव वे में बोलते हैं कि मैं इस पर सोचूंगा, गंभीर होकर वायसराय ने गांधी से कहा कि मैं इस पर सोचूंगा। एक और अवसर आता है, कहा जाता है कि 24 मार्च को जब फांसी दी जाएगी तो गांधी जी वहां पर 22 मार्च या 23 मार्च को एक बार साइकिल के द्वारा लाल किले में जाना चाहते हैं। वायसराय ने क्या किया कि समय तो दे दिया, 23 तारीख को सुबह का जब समय मिला था गांधी जी को वायसराय से मिलने के लिए, लेकिन जैसे ही गांधी जी चले गए थे अंदर तो वायसराय वहां से निकल करके और शिमला चले गए। ये वायसराय ने गांधी को अंधेरे में रखा था। तो ध्यान रहे, गांधी फांसी के खिलाफ थे। वो भारत के उस हर साहसी युवक को जो स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहा था उसे पसंद करते थे। न गांधी का भगत सिंह से मतभेद था, न गांधी का सुभाष से मतभेद था, केवल विचारों का मतभेद था। भगत सिंह भी आजादी चाहते थे, गांधी भी आजादी चाहते थे, सुभाष भी आजादी चाहते थे। बस कार्य जो कैसे करना है, कार्य के जो तरीके थे वो भिन्न थे। भगत सिंह ने गांधी के असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। भगत सिंह ने जेल में रहते हुए भूख हड़ताल की थी। भगत सिंह गांधी के पद चिन्हों पर ही चलने वाले थे, लेकिन भगत सिंह को जब लगा कि हम शांति और अहिंसा के मार्ग पर इन अंग्रेजों से आजादी नहीं करा पाएंगे, तब जाकर के भगत सिंह ने सशस्त्र क्रांति का सहारा लिया था। इसलिए ध्यान रहे, गांधी जी ने हर पल हमेशा अपने दिमाग और दिल से भगत सिंह को बचाने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन भगत सिंह को फांसी देने के पीछे वायसराय का मन ये था, अंग्रेजी राज का ये दिमाग था, यदि हम फांसी नहीं देंगे तो भारत का जो ये युवा युवा है ये और सशस्त्र क्रांति की तरफ बढ़ेगा। फांसी इसलिए देना उन्होंने जरूरी समझा कि हम भारतीय युवाओं को डराना चाहते हैं, उनमें भय पैदा करना चाहते हैं। लास्ट सवाल ये और है, जब फांसी की सजा हुई थी तो भगत सिंह के पिता के द्वारा ही अपील दर्ज की गई थी, लेकिन भगत सिंह को बहुत बुरा लगा था और उन्होंने अपने पिता से कहा कि आप मुझे बचाने की कोई अपील दायर नहीं करें।
इसलिए इतिहास केवल पन्नों की कहानी नहीं है, इतिहास तो लोगों के दिलों की जुबानी माना जाता है, जिसको जैसा बता दिया जाता है ऐसा ही वो इतिहास को आगे से आगे परोसता जाता है। इतिहास की कुछ घटनाएं ऐसी हैं जो अनछुई होती हैं। ये ऐसी घटना थी। ध्यान रहे, गांधी युवाओं को, गांधी साहसियों को, गांधी वीर योद्धाओं को, गांधी पराक्रमियों को, गांधी शौर्य को पसंद करने वाले एक महान तपस्वी राष्ट्रपिता थे। bhagat singh को बचाना चाहते थे लेकिन बचा नहीं पाए। यही बात इतिहास में हमें सबको तकलीफ देती है।